दोस्तों, यदि आपने वर्ड एक्सेल सीख लिया है तो आपको power point ज़रूर सीखना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोग्राम होता है। और power point में हम लोग क्या करते हैं, power point में हम लोग presentation बनाते हैं। तो presentation आप किसी भी टॉपिक पे आप बना सकते हैं, चाहे तो आप किसी प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट करना हो उसके लिए आप presentation बनाइए, या आप किसी भी सब्जेक्ट के टीचर हैं, आप अपनी सब्जेक्ट पर कोई भी presentation बना करके और आप प्रोजेक्टर पे इसको चला करके समझा सकते हैं बच्चों को। तो चलिए presentation हम कैसे बनाएंगे, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि power point आप अपने सिस्टम में किस प्रकार खोलेंगे और power point खोलने के लिए कौन-कौन से तरीके होते हैं, कहां-कहां से हम लोग power point को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं विनय कुमार स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Astha computer foundation में। तो चलिए power point को हम शुरू कैसे करते हैं, किस तरह ओपन करेंगे। सबसे पहले आप स्टार्ट पे क्लिक करिए, टास्क बार पे स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आपके स्टार्ट मेनू सामने आ जाएगा। और यहाँ पर अगर आपका power point program start menu में लगा है तो आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, देखिए आपका power point open हो गया है। ये पहली ट्रिक्स है। दूसरी ट्रिक्स है, मान लीजिए हमने इसको क्लोज़ किया, आपको जाना है all program, all program option आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे जैसे ही क्लिक करेंगे, देखिए इसमें आपके सामने लिखा है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस power point. जैसे इस पे आप लेफ़्ट क्लिक करेंगे तो आपका power point देखिए ओपन हो जाएगा। इस तरह ओपन कर सकते हैं। दूसरा तरीका है ओपन करने का फ्रेंड्स कि शॉर्टकट के द्वारा आप कैसे ओपन करेंगे। तो सबसे पहले आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है और जहाँ लिखा है आपका सर्च प्रोग्राम एंड फाइल्स, यहाँ पे आपको लिखना है पावर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे P O W E R. जैसे ही देखिए हम पावर लिखते हैं तो सामने हमारे टॉप पे लिखा है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस power point. इस पर फ्रेंड्स आपको राइट बटन क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको आना है प्रॉपर्टीज में, प्रॉपर्टीज ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद देखिए लिखा है इस पर शॉर्टकट, शॉर्टकट पे क्लिक करिए। इसके बाद शॉर्टकट के सामने देखिए लिखा है नन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और कीबोर्ड से कंट्रोल आल्ट के साथ आप कोई भी की दे सकते हैं, जैसे यह है कंट्रोल आल्ट पी। तो इस तरह आप कोई भी शॉर्टकट दे सकते हैं। इसके बाद आपको अप्लाई करना है, अप्लाई करने के बाद आपको कंटिन्यू करना है और ओके कर देना है। अब जैसे कीबोर्ड से आप कंट्रोल आल्ट पी करेंगे, प्रेस करेंगे, आपके सामने देखिए power point open हो जाएगा। अब इसमें हम presentation कैसे बनाएंगे, तो फ्रेंड्स सबसे पहले जैसे ही प्रोग्राम आपको ओपन होता है तो देखिए यहाँ पर एक पेज दिखाई पड़ रहा है जिसमें लिखा है क्लिक ऐड टू टाइटल, यानी आप जो भी presentation तैयार करने जा रहे हैं उस presentation का टाइटल क्या है वो आपको यहाँ टाइप करना है। उसके बाद उस टाइटल के बारे में आपको जो भी लिखना है वो आप नीचे लिख सकते हैं, क्लिक टू ऐड सब टाइटल, यानी जो भी उसकी स्टोरी है, जो भी उसकी थ्योरी है, आप यहाँ पर उसको टाइप कर सकते हैं। तो मान चलिए हम इसको यहाँ से हटाते हैं, हमने इस पर क्लिक किया और कंट्रोल ए किया, इसके बाद डिलीट की से इसको हमने यहाँ से डिलीट कर दिया है। तो फ्रेंड्स, हम सबसे पहले देखिए हमारे सामने जो ये पेज है ये वाइट कलर में है। इसमें हम सबसे पहले एक डिज़ाइन लगाएंगे, यानी पेज की डिज़ाइन किस प्रकार की होगी और पेज को कलर हम कैसे करेंगे। तो आपको सबसे पहले डिज़ाइन मेनू सेलेक्ट करना है। ऐसे सेलेक्ट कर लिया। देखिए यहाँ पर बहुत सारी डिज़ाइनें आपके सामने खुल के आ गई हैं। अब इसमें से आपको कोई भी डिज़ाइन लेना हो जो आपको पसंद हो, किसी एक डिज़ाइन पे आपको लेफ़्ट क्लिक कर देना है माउस का। जैसे लेफ़्ट क्लिक किया, देखिए डिज़ाइन हमारे सामने पेज में लग गई। अब हम इस पेज को भी कलर करना चाहते हैं, जो पेज हमारा वाइट है इसको हमें कलर करना है, तो इसको हम कहाँ से कलर करेंगे? तो सबसे पहले डिज़ाइन टाइप में ही देखिए लेफ़्ट हैंड में आपके सामने लिखा है फॉर्मेट, ये लिखा है बैकग्राउंड स्टाइल्स, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए नीचे लिखा है फॉर्मेट बैकग्राउंड। आप चाहे तो यहाँ से कोई भी कलर ले सकते हैं। अगर इन कलर के अलावा कोई दूसरा कलर लेना है तो आपको जाना होगा फॉर्मेट बैकग्राउंड पे। यहाँ क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ये फॉर्मेट बैकग्राउंड का डायलॉग बॉक्स आ गया है और इसमें देखिए पहला ऑप्शन हमारा है सॉलिड फिल्स, इसमें से आप कोई कलर ले सकते हैं। ऐसे देखिए पीछे आपका कलर हो गया है पेज को। यहाँ से कोई भी कलर ले सकते हो, यानी ये जो आपको कलर पसंद हो कोई भी आप कलर ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अगर आप यहाँ से नहीं लेना चाहते हैं तो देखिए नीचे उसके सेकंड ऑप्शन हमारा है ग्रेटेंट फील्ड, तो ग्रेटेंट फील्ड में जाइए और यहाँ से देखिए इसमें से आप कोई कलर ले सकते हैं। जैसे ये ले लिया, देखिए पीछे आपका दिखाई पड़ रहा है कलर, यानी जो कलर आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे आपके पेज में वो डिस्प्ले करता रहेगा। देखिए इस तरह वो प्रीव्यू करके दिखा रहा है। यहाँ से ले सकते हो। अगर इन कलर के अलावा आपको कोई दूसरा कलर चाहिए तो देखिए नीचे लिखा है पिक्चर और टेक्सचर फील्ड, इस पर क्लिक करिए और यहाँ देखिए आपके बहुत सारे कलर हैं, कोई भी आप कलर ले सकते हैं। यहाँ पर ये कलर ले लिया, तो सिंपल ये कलर हमने एक ले लिया है अपनी स्लाइड में और इसको हम यहाँ से कर देते हैं क्लोज। अब इसमें हमको टाइटल लिखना है फ्रेंड्स, तो हम इंसर्ट में जाएंगे और वर्ड आर्ट से लिखेंगे। वर्ड आर्ट में गए और यहाँ से आपको कोई भी स्टाइल लेना है जो आपको पसंद हो, ये हमने ये ले लिया। इसके बाद इसमें क्या करना है, आपको लैंग्वेज चेंज करना हो अगर आपको, या इसकी साइज़ आपको कम ज़्यादा करना हो, इंक्रीज डिक्रीज करना है, तो इसके लिए आपको होम टाइप पे जाना होगा। होम टाइप पे जाइए। इसके बाद यहाँ से लैंग्वेज हम सेलेक्ट कर लेते हैं टाइम्स न्यू रोमन, इंग्लिश के लिए परफेक्ट लैंग्वेज होती है, थोड़ा अच्छी लगती है देखने में, ये ले लिया। इसके बाद ये फॉन्ट कलर यहाँ से कर सकते हो, जैसे मैंने लगा दिया यहाँ पर रेड कलर।
इसके बाद इसको छोटा करना है, साइज कम करनी है तो देखिए यहाँ पर आपके ये दो ऑप्शन हैं, इंक्रीज फॉन्ट और ये डिक्रीज फॉन्ट है। तो यहाँ से हम डिक्रीज फॉन्ट से थोड़ा इसको छोटा कर लेते हैं इसे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसको सेलेक्ट करना है, यानी इसको हम मूव करना चाहते हैं, टॉप पे ले जाना चाहते हैं, तो इसको आप माउस से भी ले जा सकते हो, ऐसे उठा करके यू खिसका सकते हैं, आप ड्रैग कर सकते हैं, या फिर आप एरो के से भी जा सकते हैं। आप एरो की प्रेस करिए, ऐसे इसको सेंटर में ले लीजिए ऐसे। अब इसके बाद फ्रेंड इसमें हमको लिखना है, टाइप करना है अपना जो भी टाइटल आपको टाइप करना है। तो आप सबसे पहले F2 की प्रेस करिए कीबोर्ड से। जैसे ही आप F2 की प्रेस करेंगे, देखिए आपका जो भी टेक्स्ट है वो सेलेक्ट हो गया। अब हमको यहाँ पे कुछ भी टाइप करना हो, जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर presented by, P R E S E N T E D, presented by लिख दिया। इसके बाद आपको स्काइप की प्रेस करना है और कंट्रोल डी कर दीजिए ऐसे। साइज कम ज़्यादा करना हो तो आप कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ ब्रैकेट का यूज़ कर सकते हैं। इंटर के पास जो ब्रैकेट होते हैं आप वहाँ से साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं कंट्रोल के साथ ऐसे। इसके बाद आपको नीचे मूव करना है इसको। कलर अगर आपको चेंज करना है तो ये फॉन्ट कलर है, यहाँ से आप कलर ले सकते हैं, कोई दूसरा कलर ले लीजिए। प्रेजेंटेड बाय किसके द्वारा प्रेजेंटेशन बनाई जा रही है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं अपने चैनल का नाम लिख देते हैं आस्था, टाइप कर दिया इसे। इसके बाद computer foundation, स्काइप की प्रेस करना है फ्रेंड्स। इसके बाद इसको आप सेंटर में ले लीजिए ऐसे। इसके बाद आपको कंट्रोल डी करना है और F2 की प्रेस करेंगे तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर हम लिख देते हैं अपना नाम विनय कुमार। तो फ्रेंड्स ये हमारी फर्स्ट स्लाइड बन रही है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको स्लाइडें बना के दिखाऊंगा कि किस तरह आप प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं पावर पॉइंट में। प्रेजेंटेशन आपको इस तरह बनानी है जो थोड़ा अट्रैक्टिव लगे देखने में, तो इस तरह आप प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं। तो ये पहली स्लाइड हमारी हो गई है और इसमें हम एक फिगर लगाना चाहते हैं, यानी एक चित्र लगाना चाहते हैं। तो हम जिस लगाने के लिए हमें जाना होगा इंसर्ट में, हमें एक कंप्यूटर का चित्र लगाना है यहाँ पर। तो हम जाएंगे क्लिप आर्ट और यहाँ पर हम टाइप कर देंगे कंप्यूटर। तो हमने यहाँ टाइप कर दिया कंप्यूटर। इसके बाद कर देना आपको इंटर। जैसे इंटर करेंगे देखिए फ्रेंड्स सारे कंप्यूटर के फिगर्स आपके सामने आ गए हैं। यहाँ से आप कोई भी ले सकते हैं, हम ये फिगर ले लेते हैं कंप्यूटर का और इसको यहाँ से कर देते हैं क्लोज।
अब इसको हम ऐसे यहाँ पर लगा देते हैं और इसको कर देते हैं ऐसे मूव, ऐसे इसको मूव कर दिया, ये फिगर लग गया है। अब इसमें हमको लगाना है इफ़ेक्ट, एनिमेशन लगाना है। तो फ्रेंड्स एनिमेशन हम कहाँ से लगाएंगे, सबसे पहले आपको एनिमेशन ऑप्शन पे जाना है। इसके बाद देखिए आपके सामने बहुत सारे एनिमेशन आ गए हैं। आपको यहाँ से जो एनिमेशन आपको पसंद हो अपने अकॉर्डिंग आप कोई भी ले सकते हैं। किसी एक एनिमेशन पे आपको क्लिक करना है। ऐसे हमने क्लिक कर दिया। देखिए अब ये जो एनिमेशन हमने लगाया है ये बहुत ही फास्टली मूव हो रहा है, इसको हमको स्लो करना है। तो इसको यहाँ से साउंड की आवाज़ भी लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे साउंड की आवाज़ लगाएंगे तो आपका साउंड भी मूव करेगा। यहाँ से हम म्यूट हटा देते हैं अपने साउंड का। ऐसे अभी मैं आपको साउंड लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये साउंड की आवाज़ें हैं, आप अपने presentation में इनको लगा सकते हैं। ऐसे जो साउंड आपको पसंद हो किसी एक पर क्लिक करिए तो आपका वो साउंड भी मूव होगा जब भी आप इसको शो करेंगे। तो साउंड हम यहाँ से अपना म्यूट करते हैं। इसके बाद इस पर इफ़ेक्ट लगाना है तो एनिमेशन में ही आपको जाना होगा, कस्टम एनिमेशन। यहाँ पे आपको ऑप्शन आपको दिखाई पड़ रहा है कस्टम एनिमेशन, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। सबसे पहले आप प्रेजेंटेड बाय जो आपने लिखा उसको सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद ऐड इफ़ेक्ट, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है, ऐड इफ़ेक्ट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद एंट्रेंस, फेसेस, एग्जिट्स और मोशन, इनमें सब में आपके इफ़ेक्ट मिलेंगे। आपको जिस ऑप्शन में जाना है, जैसे मान लो हम एंट्रेंस में जाते हैं और यहाँ पर मोर इफेक्ट पे क्लिक करते हैं। इस डायलॉग बॉक्स को अगर आपको मूव करना है तो आपको यहाँ पर इसके टाइटल पे लेफ्ट बटन ड्रैग करते हुए इसको ऐसे मूव करके साइड में कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको बहुत सारे इफ़ेक्ट हैं, जो इफ़ेक्ट आपको अच्छा लगे, कोई भी इफ़ेक्ट जो भी आपको पसंद हो, किसी एक इफ़ेक्ट पे आपको क्लिक करके ओके करना है। वह फ्रेंड्स अब ये आपको ध्यान रखना है कि ये इफ़ेक्ट जब हम किसी एक इफ़ेक्ट पे जब हम क्लिक करते हैं तो देखिए वहाँ पर जो भी हमारा टाइटल है प्रेजेंटेड बाय, वो देखिए उस इफ़ेक्ट के अकॉर्डिंग मूव हो रहा है। लेकिन यदि आपके कंप्यूटर में ये मूव नहीं हो रहा है फ्रेंड, तो आप यहाँ पे देखिए लिखा है प्रीव्यू इफ़ेक्ट, इस पर अगर टिक नहीं है तो आप लोग पहले टिक कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी presentation, जो भी हेडिंग आपकी सिलेक्ट होगी वो मूव होगी उस इफ़ेक्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से देखिए हम कोई भी इफ़ेक्ट आप ले सकते हैं, ये हमने ले लिया और ओके कर दिया। अब इस इफ़ेक्ट को भी हमें अगर फास्ट करना है या वेरी फास्ट करना है या स्लो करना है तो इसके लिए देखिए एक ऑप्शन है, यहाँ पर हम जाएंगे, जब क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमको ऑलरेडी पांच ऑप्शन मिलते हैं। ये लिखा है very slow, slow, medium, fast, very fast. यानी आपको किस प्रकार इसको मूव कराना है, वेरी फास्ट करना है तो आप वेरी फास्ट लगा सकते हैं। मीडियम देखिए हम लगाते हैं तो ये थोड़ा आराम से होगा इस तरह।
इसके बाद नेक्स्ट दूसरी हेडिंग पे आपको क्लिक करना है। दूसरी हेडिंग पे क्लिक किया, इंटरेस्ट में गए मोर इफेक्ट में, और यहाँ से आपको कोई भी इफेक्ट ले लेना है। फिर ये इफेक्ट ले लीजिए, इसके बाद ओके कर दीजिए। फिर हम जाते हैं नेक्स्ट अगले इफेक्ट में। ऐसे अगली हेडिंग को सेलेक्ट किया और दूसरा इफेक्ट लिया। यहाँ से आप डाउन करके इसमें से आप कोई भी इफेक्ट ले सकते हैं, बहुत सारे इफेक्ट हैं जो आपको पसंद हो, कोई भी इफेक्ट लेके ओके कर दीजिए। आपका देखिए अप्लाई हो जाएगा। इस फिगर पे भी हम क्लिक करते हैं और अगला इफेक्ट लेते हैं। ये इफेक्ट ले लिया, ओके कर दिया। तो फ्रेंड्स ये मेरी एक स्लाइड बनके तैयार हो गई। इसको हम प्ले करके देखना चाहते हैं कि ये स्लाइड किस प्रकार शो होगी। सबसे पहले आप यहाँ प्ले बटन लिखा है, यहाँ पे आपको लेफ्ट बटन क्लिक करना है माउस का। ये लेफ्ट क्लिक कर दिया है। देखिए जो भी हमने स्टाइलें लगाई थी उस स्टाइल के अकॉर्डिंग, इफेक्ट के अकॉर्डिंग देखिए स्लाइड हमारी मूव हो रही है इस तरह। यदि आपको इसको फुल स्क्रीन पे देखना है तो आपको स्लाइड शो ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। इसके लिए आप शिफ्ट के साथ F5 की भी प्रेस कर सकते हैं। एफ शिफ्ट F5 जब आप प्रेस करेंगे तो आपकी जो करंट स्लाइड होगी, यानी जो स्लाइड एक्टिव होगी, वही शो करेगी। अगर आप F5 केवल प्रेस करेंगे तो आपकी जो फर्स्ट स्लाइड होगी वो शो करेगी, यानी उस फर्स्ट स्लाइड से लास्ट स्लाइड तक आपकी शो करेंगी। तो हम यहाँ पर स्लाइड शो पे क्लिक करते हैं या शिफ्ट के साथ F5 भी प्रेस कर सकते हैं आप लोग। हमने स्लाइड क्लिक किया। इसके बाद आपको देखना है फ्रेंड्स, तो आप कीबोर्ड से इंटर की प्रेस करिए, तब भी आपकी स्लाइड शो होगी, जो भी आपने इफेक्ट लगाया है वो शो होगा। या फिर आप अपनी एरो की जो होती हैं लेफ़्ट राइट अप डाउन, उनके द्वारा भी आप देख सकते हैं। या आप स्पेस बार की प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, तब भी आपका जो भी आपने इफेक्ट लगाया वो शो होगा। या फिर आप माउस से कहीं पर भी क्लिक करिए उस तब भी आपकी जो भी आपने इफेक्ट लगाया है वो शो होंगे। तो इस तरह ये पहली स्लाइड हमारी बन गई है। अब हमें दूसरी स्लाइड लेना है, तो इसके लिए हम जाएंगे होम टैब पे और यहाँ पे देखिए लिखा है न्यू स्लाइड। न्यू स्लाइड पे देखिए आप टाइटल स्लाइड ले सकते हैं, टाइटल एंड कंटेंट वाली ले सकते हैं। जिस तरह स्लाइड, जो स्लाइड आपको पसंद हो उस पर आप किसी एक स्लाइड पे क्लिक कर लीजिए। अगर आपको इन स्लाइडों के अलावा कोई ब्लैंक स्लाइड लेनी है तो आप ब्लैंक स्लाइड पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ब्लैंक स्लाइड आ जाएगी। इसके लिए आप कीबोर्ड से न्यू स्लाइड के लिए आप कंट्रोल के साथ एम प्रेस करके भी आप न्यू स्लाइड ले सकते हैं। तो ये हमारी स्लाइड बन के आ गई है। अब इस पर हमको दूसरी डिज़ाइन लगानी है, यानी पेज की दूसरी डिज़ाइन लगानी है, कलर दूसरा लगाना है। तो क्या करेंगे हम, डिज़ाइन टैब पे जाएंगे। इसके बाद फॉर्मेट स्टाइल पे जाना है और फॉर्मेट बैकग्राउंड को सेलेक्ट करना है। यहाँ से हम कोई दूसरा कलर लेते हैं, मान लीजिए हम ये ले लेते हैं रेड कलर में थोड़ा, और क्लोज कर देते हैं। अब इसमें हमको लगाना है कोई दूसरा इफेक्ट, दूसरी स्टाइल लगानी है। इंसर्ट में गए, वर्ड आर्ट सेलेक्ट किया और इसके बाद आपको होम में जाना है, लैंग्वेज अपनी जो भी आपको पसंद हो, जैसे हम टाइम्स न्यू रोमन ले लेते हैं। यहाँ से साइज इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग आप। फॉन्ट कलर आपको जो चाहिए वो ले सकते हैं, जैसे हम मान चलिए इसमें वाइट कलर लेते हैं और फॉर्मेट में जाने के बाद लाइन कलर भी हम वाइट कर देते हैं ऐसे। अब इसके बाद हमको बनाना है अगला, जैसे कि मान चलिए हम इसको छोटा कर देते हैं और थोड़ा सा कीबोर्ड के साथ ब्रैकेट से भी कर सकते हैं। अब हमें इसे सेलेक्ट करना है फ्रेंड्स, तो हम कैसे सेलेक्ट करेंगे, F2 की प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, सेलेक्ट हो गया। इसके बाद हम लिख देते हैं यहाँ पर what is computer, what is computer, ये फ्रेंड्स हमने टाइप कर दिया है। इसके बाद आपको क्वेश्चन मार्क लगाना है, स्केप की प्रेस करनी है। इसके बाद आपको करना है कंट्रोल डी, कंट्रोल डी करेंगे तो आपका जो भी टाइटल है वो डुप्लीकेट हो जाएगा। एरो से आप इसको सेट करिए, लेफ्ट राइट एरो कीबोर्ड से, कंट्रोल के साथ ब्रैकेट से इसको छोटा कर लीजिए और F2 की जैसे ही प्रेस करेंगे वो आपका सेलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे हम मान चलिए कंप्यूटर की डेफिनेशन लिख देते हैं ऐसे, अपना व्हाट इज़ कंप्यूटर को सेलेक्ट करिए, कंट्रोल डी कर दीजिए, डुप्लीकेट हो गया। डाउन एरो के इससे नीचे आइए आप इसको लेके मूव करके हुए, मूव करते हुए लाने के बाद यहाँ पर हम लिख देते हैं F2 की प्रेस किया और लिख देते हैं कीबोर्ड, कीबोर्ड, स्केप की प्रेस करिए, कंट्रोल डी कर दीजिए, ये डुप्लीकेट हो गया। इसके बाद एरो से इसको मूव करिए, मूव करने के बाद इसको हमने सेंटर पे रख लिया। इसे F2 की प्रेस करना है और यहाँ पे लिख देना है CPU, फिर आपको कंट्रोल डी करना है, फिर यहाँ पे हम F2 press करते हुए लिख देते हैं VDU, इस तरह टाइप कर दिया। इसके बाद अब हमें एक कीबोर्ड का यहाँ फिगर लगाना है, यहाँ हमें CPU का फिगर लगाना है और यहाँ मॉनिटर का। तो किस प्रकार लगाएंगे, तो इसके लिए फ्रेंड्स करना आपको क्या है, अपने आप अपनी स्लाइड को मिनिमाइज करिए, आप जाइए स्टार्ट पे, अपने ऑल प्रोग्राम पे जाइए और एसेसरीज ऑप्शन को सेलेक्ट करिए। इसके बाद आपको आना है ईज ऑफ एक्सेस पे आना है। इसके बाद आपको लेना है यहाँ पे on screen keyboard, on screen keyboard पे क्लिक कर लीजिए। अब इसको हमें, इसका हमें स्क्रीनशॉट लेना है, तो स्क्रीनशॉट लेने के लिए कीबोर्ड से आप लोग विंडो की के साथ एस की प्रेस कर सकते हैं। तो विंडो एस किया, विंडो एस करने के बाद आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है। विंडो एस प्रेस किया फ्रेंड्स, इसके बाद ऐसे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जितना आपको चाहिए अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। और इसके बाद ये ऊपर वाला आपका जो कीबोर्ड को आपको क्लोज करना है, इसको आप कर लीजिए कट, राइट क्लिक करिए इसी पे, इस ऑप्शन पे, और कट पे लेफ़्ट क्लिक कर दीजिए। और अपने जो भी आपका पावर पॉइंट यानी जो भी स्लाइड बना रहे हैं आप, प्रेजेंटेशन अपना ओपन कर लीजिए और यहाँ पे कर दीजिए पेस्ट। कंट्रोल we भी कर सकते हैं। देखिए कीबोर्ड बन के आ गया। अब इसको क्या करना आपको, ड्रैग करते हुए पॉइंट से इसको ऐसे इसकी साइज कम करनी है, इस प्रकार साइज कम कर लीजिए और इसको थोड़ा बॉटम में लगा दीजिए ऐसे। ये बॉटम में लग गया। इसके बाद आपको सीपीयू लगाना है, सीपीयू का फिगर लगाना है, मॉनिटर का फिगर लगाना है, तो इसके लिए आप जाइए इंसर्ट में, clip out, clip out option को आप सेलेक्ट करना है आपको, और यहाँ पर आपको टाइप करना है मॉनिटर। अगर आपको सीपीयू लगाना है तो सीपीयू लिख के एंटर कर दीजिए। देखिए सीपीयू आपके सामने आ गया, उस पर लेफ्ट क्लिक करिए, आपका सीपीयू आपके पेज पे आ जाएगा। आपको मॉनिटर चाहिए तो यहाँ पे आप मॉनिटर लिख सकते हैं, एंटर कर दीजिए मॉनिटर लिख के और मॉनिटर पर क्लिक कर देखिए मॉनिटर आ गया। इसको हमने यहाँ से क्लोज कर दिया। यदि आपके पास पहले से फिगर है तो आप वहाँ से भी लगा सकते हैं, नहीं है तो आप इस तरह लगा सकते हैं सर्च करके क्लिप आर्ट से ऐसे। अब फ्रेंड्स हमको यहाँ पे एरो लगानी है तो हम जाएंगे शेप्स में और यहाँ से ये एरो ले लेंगे। लेने के बाद एरो आपको ऐसे ड्रैग करना है, ऐसे ड्रैग करते हुए बना दीजिए। अब इस एरो को हमको थोड़ा इसकी मोटाई करनी है इसकी, तो हम जाएंगे फॉर्मेट में और यहाँ पर ले लेंगे, ये ऑप्शन है, ये एरो हमने ले लिया। अब देखिए ये एरो हमारी बन गई है। नेक्स्ट हमको इधर भी एरो बनानी है, नहीं सीपीयू को दिखाना है एरो के द्वारा, वीडियो को दिखाना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल डी कर देंगे। कंट्रोल डी किया, देखिए डबल एरो हो गई और इसको मूव करते हुए ड्रैग करते हुए ऐसे हमने सेट कर दिया इसको। इस प्रकार आपको सेट करना है। फिर कंट्रोल डी करेंगे, ये भी देखिए सेट हो गया ऐसे, ये सेट कर लिया है। अब इसमें हमको फ्रेंड्स एनिमेशन लगाना है, तो एनिमेशन हम कैसे लगाएंगे, सबसे पहले आपको फिर एनिमेशन में जाना है। इसके बाद पेज स्टाइल लगानी इनको, एनिमेशन को आप पेज किस प्रकार आप पेज देखना चाहते हैं स्लाइड शो के समय, ये देखिए यहाँ से हम कोई भी ले सकते हैं, ये हमने ले लिया है।
अब इसको फास्ट है या स्लो करना है तो आपको वही ट्रांजिशन स्पीड में जाना है और यहाँ पर हम लगा देते हैं स्लो। ये देखिए आराम से पेज हुआ आपका स्लो मोशन में। इसके बाद आपको इफेक्ट लगाना है तो एनिमेशन में जाना है, कस्टम एनिमेशन। पहले आप व्हाट इज़ कंप्यूटर पे क्लिक करिए, यानी व्हाट इज़ कंप्यूटर को सेलेक्ट करिए। इसके बाद ऐड इफेक्ट में जाइए और इंटरेस्ट एंट्रेंस ऑप्शन में मोर इफेक्ट पे क्लिक करिए। अब यहाँ से आप कोई भी इफेक्ट ले सकते हैं, ऐसे ये इफेक्ट लगा दिया। नेक्स्ट दूसरी हेडिंग पे क्लिक करिए, फिर यहाँ से आप इफेक्ट लगा सकते हैं। ये इफेक्ट ले लिया है। अब आपको कीबोर्ड जो लिखा है उस पर पहले लगाना है इफेक्ट। ये कीबोर्ड पे लगा दिया है। इसके बाद जो फिगर बना है कीबोर्ड पर उस पर लगाइए, इस फिगर पे लगा दिया आप। फिर आपको एरो जो बनी उस पर लगाना है, ये एरो पे लग गया। तो स्टेप बाय स्टेप इसी तरह आपको अपने हर एक ऑप्शन पे इफ़ेक्ट लगाना है, हर एक हेडिंग पे इस तरह आप लगाते जाइए कंटिन्यू। बस फ्रेंड्स ये आपको ध्यान रखना है कि पहले आपको जो भी लिखा है टाइटल उस पर लगाइए, इसके बाद जो फिगर बना उस पर लगाइए इफ़ेक्ट, इसके बाद एरो पे लगाइए। और इसकी ये पहचान है कि जो इफ़ेक्ट आपका लग जाता है वहाँ पे देखिए नंबर आपके ऑटोमेटिक आ जाते हैं। ये लग गया, आप चाहे तो यहाँ से प्ले करके दे सकते हैं। अगर आपको यहाँ से प्ले करके नहीं देखना है तो आप अगर यही स्लाइड को आपको देखना है तो इसके लिए आप शिफ्ट के साथ F5 की प्रेस करके भी देख सकते हैं। हमने ये देखिए शिफ्ट F5 प्रेस किया कीबोर्ड से। इसके बाद आप एरो से देख सकते हो, या फुल स्क्रीन पे इस तरह है, या इंटर करके देख सकते हो, या माउस से क्लिक करके आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। ये हमने इफेक्ट लगाया था ऐसे इस तरह। तो ये दो स्लाइडें हमारी बन गई हैं फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट स्लाइड हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार हम इफ़ेक्ट और अच्छे लगा सकते हैं, किस प्रकार हम स्लाइड बनाएंगे, थोड़ा और अट्रैक्टिव लगे स्टाइल हमारी प्रेजेंटेशन। तो उसके लिए नेक्स्ट वीडियो में हम आपको सेकेंड पार्ट में पावर पॉइंट के ज़रूर बताएंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगली प्रेजेंटेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय, वंदे मातरम।